हेलो दोस्तों आप देख रहे हो टेक्निकल पोकस यूटूब चैनल और मैं हो प्रकस दुल्लव आपका दोस्त आज इस वीडियो में मैं आपको बात करूँगा क्यूंकि दोस्तों जो नए ब्लोगर है वो अक्सर क्या करते हैं फ्री टेंप्लेट का यूज करते हैं तो दोस् में आपके लिए एक ऐसा प्रीमियम टेंप्लेट लाया हूँ जिसकी मतलत से आप भी आसानी से अटसेंस का एप्रोःबल पास सकते हो तो दोस्तों एटेंप्लेट मैं आपको systemic कर दूँगा तो दोस्तों क्या होता है फ्री टेंप्लेट और Premium टेंप्लेट में और template अगर कोई YouTuber बो template को आपके उसके जो backup लेके देता है तो दोस्तो उससे आपको क्या नुक्सन होता है सारे जानकरी आपको मिलने वाला है प्लस दोस्तो आपको इस वीडियो के अंदर आपको मैं दिखाऊंगा जो Mac Pro का template है उसको आप क्या से डिजाइन कर सकते हो तो मैं Mac Pro का template को एकदम दोस्तो खुद की तरह से customize करके रखा हुआ हूँ अगर आप चाहते हो भो भी ले सकते हो तो दोस्तो क्या हो था है अक्सर के मानों मेरा एक ब्लॉग website है और मैं वह ब्लॉग support में ही चलाता हूँ तो उसमें कोई template है मेरे पास और adsense भी approval है मेरे पास पर रहे जाएगा और adsense में जब भी review में वह भीग जेगा तो adsense उसको क्या message पाटाएगा message देगा कि you are already have a adsense account तो इसलिए बहुत सारे जो नए ब्लोगर है उसको adsense का approval कभी नहीं मिलता है और क्या होता है धीरे-धीरे वह adsense के और blogging के जो platform में उससे छोड़ देते हैं तो ऐसे बहुत सारे blogger है उसके साथ हुआ है इसलिए मैं जो problem है आपके साथ discuss कर रहा हूँ वीडियो को अंतक देखना अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बहुत template जिसकी मदद से आप आसानी से adsense का approval पा सकते हो यह template का loading speed इतना ही ज्यादा है दोस्तों अगर आप में कोई भी आर्टीकल ठीक्टाक से लिख तो friendly करके तो जरूर आपका वह article तुरांत इंडेक्स होगा मैं जो भी adsense अप्रूबल करता हूँ इस template की मदद से तो दोस्तों अगर आप में से कोई चाहते हो कि content writing करके आपकी website को मोनिटेस करना तो दोस्तों आप संपर्ण कर सकते हो हम आपकी website को मोनिटेस कर देंगे article link link के 30 days का time आपको देना होगा हमें हमारा जो टीम है वो 30 days में कोई भी website को adsense से मोनिटेस कर दे सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही चलिए चलते हैं मेरे skin में और आपको दिखा देते हैं कैसे उस template को आप यूज कर सकते हो वो template कितना फास्ट है और उस template को जो layout में design करना तो उसमें आप क्याका layout यार वो रख सकते हो आप जो चाहते हो वो template पहले आपको दिखा देता हूँ तो दोस्तों यह रहा वो थीम जिसके बार में मैं आपको बोल रहा था इस थीम के कहते हैं मैं पूर प्रिमियम ब्लोगर थीम तो मैं प्रिम भर्सन आपके लिए सेयर कर रहा हूँ जो मेरे सब्सकाइबर है जो ताकि वो copy वाला थीम ना यूज करें इस लिए मैं इस थीम क आपको रिवीव करना चाता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन किया गया है इस थीम को यहाँ पर देख सकते हो फॉलो आस से फॉलो आस में आप कितने कितने फॉलो आर्स आप बना सकते हो वह भी दिखा सकते हो और यहाँ पर देख सकत तो यह पे popular post जो भी popular post बनेगा वो यह पे दिख जाएगा और recently post जो भी होगा यह पे दिख जाएगा उसके बाद comment है, comment section को भी adjust किया गया है, और उसके बाद दोस्तो अगर आप latest जो भी update करते हो, यानि जो भी article लिखते हो, वो article यह पे automatically show हो के आ जाएगा, ठीके, और उसके एकदम नीचे आपको यह पे क्या मिलेगा, नीचे आपको आपके website का logo दिखाएगा, और उसके बाद आपका website का description है, और आपका जो social sites है, वो उसका logo यह पे दिख जाएगा, अगर कोई social sites से आप मध्धम से आपसे संपर करना चाहते है, वो कर सकते, और उसके बाद आपको जो adsense policy वाला तीन नो page है, वो page आपको यह पे दिख जाएगा, यह पे आप देख सकते हो, home, about, contact us, और आपको RLT supported version आपको यह पे दिख जाएगा, और यह पे दिखे design why, यानि design किसके उपार है, तो उसके उपार आपके website का नाम भी डाल सकते हो, तो ऐसा कुछ है, और एक तो menu के अंदर क्या-क्या है, देखे पहले, पहले यह पे तीनो logo है, और उसके बाद आपको यह पे जो pages से आपको यह पे दिख जाएगा, और उपर में आपको यह पे दिख जाएगा कि कितना सुंदर एक अच्छा सा menu बार दिखाया गया है, तो यह पे home, about, contact us, और उसके स अच्छा मोड हो जाता है, तो डाग मोड का option है, सबसे अच्छा दोस्तों इसको समझने के लिए एक article इस पे लिखाया गया है, तो मैं आपको open करके उस article के बारे में बारे में बाता हूँ, इस themes के बारे में, तो यह पे join manager बोला, एकदम responsive है, बहुत अच्छा theme से, अगर आ बार्क मोड सिस्टेम है, और 5 features post style है, on 6 content blog style है, और slide post widget से 3 comment system है, RLT supported है, ACO optimized है, great performance है, यानि आपको जो website है, वो एकदम fast loading के article open होगा, और यह पे mobile friendly है, adsense friendly है, और fast and friendly supported है, तो सारे के सारे चीज़ जो एक website में होना चाहिए, वो इस template में आपको मिल जाएगा, तो इस template को य आपको जरूर, adsense का approval मिर जाएगा, तो इसको कैसे design करते हैं, साइद आपको पता ही है, और अगर आपको पता नहीं है, कैसे design करता है, तो आपको पहले आपको चले जाने, blogger के dashboard में, dashboard में जाने के बाद दोस्तों पहले तो इस template को आपको download करना है, मेरे website से, discussion link से, या हमार आपको पहले, telegram channel से, करने के बाद आपको यहापधे themes का यह option मिलेगा, themes का option में जाने के बाद जिसको download करोगे, यह पे customize करोगे, और यह पे देखिए, storage लिगा हुआ हुआ है, store में किलिक करोगे, और upload में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो themes से download बाला section में ले जाए हो या मुझसे डाइरेक्ली संपर्ख कर सकते हो मैं आपको हिल्प करूंगा इस थीम को कस्टोमाइज करने के लिए तोस्तों फिलाल आज के लिए इतना ही और एक दिन नए एक वीडियो के साथ नए एक थीम के साथ अपसे मिलेंगे और संपर्ख होगी फिलाल भाई